कोरोना मरीज के शव को लेकर मचा बवाल, शव को छूने के बाद परिवार के लोगों को लग रहा है डर।
Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
Mumbai के शताब्दी अस्पताल में 50 साल की पल्लवी उद्देकर की 2 जुलाई को कोरोना से मौत हो गई, जिसके बाद उनके परिवार वालों का आरोप है कि पल्लवी उद्देकर के बेटे और भांजे से शव को बैग में रखवाया गया और उन लोगों को कोई भी प्रोटेक्शन वियर नहीं दिया गया, जिसके बाद मृतक महिला के भांजे ने 4 जुलाई को अपना कोरोना टेस्ट करवाया और उसका टेस्ट पॉजिटिव आया।
उस दिन ShatabdiHospital में मेरी माँ की बॉडी उठाने को मेरे मामा का लड़का अर्पित सुर्वे भी था। आज उसका कोरोना का रिपोर्ट पॉजिटिव आया है, उसको क्वारंटाइन किया है। अब मुझे भी लग रहा है कि मैं मेरा कोरोना का रिपोर्ट कर लूँ, क्योंकि मुझे भी अभी डर लग रहा है।
पहले तो शताब्दी अस्पताल ने अपनी गलती नहीं मानी और बयान दिया कि मेडिकल प्रोटोकॉल के अनुसार मरीज के शव को बैग में बंद कर दिया गया था। शव का वजन ज़्यादा होने के कारण ट्रॉली से ले जाया गया। ज़्यादा वजन की वजह से रिश्तेदारों ने अपनी इच्छा अनुसार ट्रॉली को पकड़ा था। शव को अस्पताल के शव वाहिनी से अस्पताल कर्मचारी शमशान पीपीई किट पहनकर ले गए थे, लेकिन अब इस बयान के बाद अस्पताल वालों ने अपनी गलती मान ली है और कहा है कि उनके 2 कॉन्ट्रैक्टर कर्मचारी ने गलती की है और अब उन दोनों को सस्पेंड कर दिया गया है।
हॉस्पिटल की लापरवाही की वजह से उसमें से एक अर्पित सुर्वे नाम का लड़का कोरोना पॉजिटिव हो गया है। अभी मैं इस हॉस्पिटल के जो एमएस है डॉक्टर प्रमोद नवलकर के पास गया था, एक पत्र लेटर भी दिया है हमने, ये कार्रवाई होनी चाहिए। ये लड़के जो अर्पित सुर्वे पॉजिटिव हुआ है वो आपकी गलती की वजह से हुआ है, उसका उपचार आप लोग करना चाहिए। उसको जो भी अगर बाहर से इंजेक्शन मंगाने पड़े वो भी आप लोग खर्चा उठाना चाहिए और इसमें जो कोई भी दोषी है उन सब पे कार्रवाई होनी ही चाहिए।